हेलो दोस्तों, welcome to shashankvishwakarmaacademy। अब देखिए, इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ दो डेफिनेशन बताऊंगा और मेरे ख्याल से आपको याद भी हो जाएगी, और याद हो जाए तो प्लीज़ लाइक करें वीडियो को, और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले कि शैक्षिक निर्देशन की ये डेफिनेशन रहेगी, और आपको पता है कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपको डेफिनेशन याद होनी चाहिए, भले आपको एक याद हो, दो याद हो, तीनों याद हो, चारों याद हो, अलग अलग, और क्वेश्चन इसका आना ये कंफर्म है। तो देखिए, दो की मैं डेफिनेशन बताऊंगा, एक तो बेवर हो जाएंगे, उनके अनुसार क्या इन्होंने बत-, बताया है, और दूसरा है रूथ स्टेंग के अनुसार, ठीक है, स्टेंग के अनुसार। अब कैसे इसको याद करेंगे, क्योंकि एग्जाम टाइम में प्रेशर रहता ही है और डेफिनेशन भूलने के चांसेस, डेफिनेशन का सब कुछ भूलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले देख लेते हैं ब्रेवर के अनुसार। तो शैक्षिक निर्देशन की परिभाषा व्यक्ति के मानसिक, अ, विकास में सहायता देने के लिए सचेत प्रयास के रूप में दी जा सकती है। कोई भी बात जिसका संबंध सीखने या शिक्षा से हो, निर-, शैक्षिक निर्देशन के, अ, शब्द के अंतर्गत आता है, ठीक है, यह अंतर्गत है। अब देखिए, इसको खाली सिर्फ एक शब्द को घुमाना है। यहाँ पे क्या लिखा है, बेवर लिखा है। बेवर से आप करिए खाली बेवड़ा, ठीक। अब बेवड़े लोग क्या है, जो ज़्यादा पीते हैं, उनका क्या होता है, मानसिक, जो मानसिक संतुलन होता है वो स्थिर नहीं रहता है, ठीक है। तो देखिए, बेवर से मैंने करा, बेवर से मैंने करा जो बेवड़ा, तो बेवड़े से शब्द से आपको याद आएगा कि मानसिक संतुलन या मानसिक विकास, ठीक। एक शब्द आपको याद होगा। अब इस शब्द से आप इसको याद कर सकते हैं, क्योंकि देखिए आपकी को-, ये तो कॉमन ही है, शैक्षिक निर्देशन की परिभाषा व्यक्ति के किसके, व्यक्ति के किसके मानसिक विकास में सहायता देने के लिए सचेत प्रयास के रूप में दी जा सकती है, ठीक है। इतना याद हो गया। फिर इसके बाद अब हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, शैक्षिक निर्देशन की। तो शैक्षिक निर्देशन थी, अब देखिए ये भी याद हो जाएगा आपको, कोई भी बात जिसका संबंध सीखने या शिक्षा से हो शैक्षिक निर्देशन के अंतर्गत आता है, ठीक है। अब हम बेवड़े को लें, चाहे बोतल को लें, चाहे कुछ भी लें, हमको क्या मतलब है, खाली उस, उस कोई भी मतलब उस चीज से हमें खाली सीखना है, ठीक है। सीखने के पर्पज से हम लोग कुछ भी चीज लेके उसको सीख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने बेव-, बेवर से क्या, क्या याद हुआ, बेवड़ा। तो बेवड़ा से क्या आएगा, मानसिक विकास। मानसिक विकास याद आने के बाद आपको याद आएगा कि मैंने बताया था, क्या बताया था कि कोई भी चीज जिससे हम लोग सीखेंगे, सी-, उसका संबंध किससे होना चाहिए, सीखना या शिक्षा से हो, तो वो क्या कहलाता है, शैक्षिक निर्देशन कहलाता है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको याद भी हो गई होगी, याद हो गई तो प्लीज लाइक कर लें हमारे वीडियो को, ठीक है। आप देखिए दूसरी चीज देखते हैं, दूसरी डेफिनेशन जो मैंने बनाई है आ, वो है रूथ स्ट्रेंग की, ठीक है, स्ट्रेंग की है। तो इन्होंने क्या बोला कि व्यक्ति को शैक्षिक निर्देशन प्रदान करने का मुख्य उद्देश्य समुचित कार्यक्रम के चुनाव और उसमें प्रगति करने में सहायता देना या देना, देना है, ठीक है। अब देखिए इस पे क्या करेंगे, रूथ स्ट्रिंग है, स्ट्रैंग है, तो स्ट्रैंग की जगह हम स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं, ठीक है। तो अब देखिए स्ट्रॉन्ग मतलब कि क्या होता है, ताकतवर या ताकत। तो व्यक्ति को शैक्षिक निर्देशन प्रदान करने का मुख्य उद्देश्य समुचित कार्यक्रम के चुनाव तथा प्रगति, उसमें प्रगति करने में सहायता प्रदान करता है, ठीक है। तो देखिए अब जो व्यक्ति है अगर शैक्षिक निर्देशन ले लेगा, ठीक है, शैक्षिक निर्देशन लेने के बाद वो क्या बन जाएगा, स्ट्रांग बन जाएगा। स्ट्रांग बनने के बाद क्या करेगा, वो कार्यक्रम में भाग लेगा। कार्यक्रम में भाग लेने के बाद क्या करेगा, वो चुनाव लड़ेगा। चुनाव लड़ने के बाद क्या करेगा, जो आसपास के कार्य मतलब कि कार्य हैं वो क्या करेगा, उसको गति में लाएगा, गति में लाएगा या फिर तेजी से करेगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा याद भी हुआ होगा क्योंकि जैसे मैंने बताया है। देखिए क्या है कि डेफिनेशन आप रटेंगे तो आपको रटना नहीं है इस बार, क्योंकि जाहिर सी बात है कुछ को याद होगा, कुछ हमेशा भूल जाएंगे। वहाँ जाने के बाद हमेशा ये होता है कि कौन से शब्द यहाँ पे रखें, तो इसीलिए मैंने क्या करा है, खाली उन शब्द को उठाया है जो जिससे आप लोग याद रख सकें, ठीक है। तो ये वाला याद हुआ, रूथ स्ट्रिंग का क्या हो जाएगा, अब व्यक्ति क्या है, व्यक्ति जब शैक्षिक निर्देशन ले लेगा तो क्या बन जाएगा, स्ट्रांग बन जाएगा। स्ट्रांग बनने के बाद क्या करेगा, वो कार्यालय में जाएगा या कार्यक्रम में जाएगा। कार्यक्रम में जाएगा तो वो फिर उसके बाद क्या करेगा, वो चुनाव लड़ेगा। चुनाव लड़ने के बाद क्या करेगा, वो प्रगति करेगा, कोई भी काम को गति में लाएगा, ठीक है। तो इससे आप लोग खाली वर्ड्स को याद रखिए, वर्ड्स याद रहेंगे तो आप सेंटेंस बना सकते हैं, ठीक है। तो देखिए अब इसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी, व्यक्ति को शैक्षिक निर्देशन प्रदान करने का मुख्य उद्देश्य क्या है, समुचित कार्यक्रम के चुनाव तथा उसमें प्रगति करने में सहायता देना, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को याद हो गई होगी ये डेफिनेशन, और याद हो गई हो तो प्लीज लाइक करें हमारे वीडियो को और सब्सक्राइब करें अगर नए हैं चैनल पर, ठीक। धन्यवाद।